सब्सक्राइब करें हमारे शेनल को और शाथ ही बैल आइकन को प्रेश करके ओल शेलेक्ट कर ले ताकि आपके राश्य से जुड़ी शभी महत पूर्ण जानकारियां आपको शमे शमे पर मिलती रहें नमस्कार दोस्तों जैमातादी श्वागत है आपका हमारे शेनल में दोस्तों आज से बात करने वाले हैं पाश मई 2021 गुरुवार के आपके राश्य फलके बारे में सबसे पहले जिनका भी आश्य बर्त्रे है या फिर मारेश इनवर्सरी है उन्हें हमारी तरफ शेड हेर शार आपके खुश्यों के साथ ऐसी कौन कौन सी परिशानिया और कौन सी कश्टों को लेकर आने वाली है जिससे आपको शावधान रहना है और शाथ ही हम आपको बताना चाहेंगे आज आज आपकी गरहों की इस्तितिक क्या सी रहेंगी क्या-क्या योग बनेंगे और इन सभी आपके राशी पर क्या असर होगी हम पूरी विष्थार से जानेंगे इस वीडियो में तो आप इस वीडियो को मिश बिल्कुल भी ना करें और शुरूर से अंत तक जरूर देखें चिने वीडियो के अंत में बहुत अच्छे विचार दिये गए है आज पांच मई 2021 दिन ब क्रिष्न पक्स की दसमी नामक्ति न。 नक्छत्र की बात करें तो धनिष्टा नामक नक्छेत्रा बना रही है जोिए ठीक शुबहे के नौ 1 by जग 지금 चलेगा औरिश्के उप्रान्त शत्विशा-णनामक नक्छत्रा प्रारंब हो जाएगा योग की बात करें तो ब्रह्म नामक योग बन रही है जो कि यह ठीक शाम के 7 बचकर 36 मिनट तक चलेगा और इसके उपरांत इंद्र नामक योग प्रारम हो जाएगा चलिए बात करते हैं सुर्य और चंद्रमा का शमे सुर्योदय का शमे शुबह के 5 बचकर चो वन मिनट पर और सुर्याष्ट का शमे ठीक शाम 5 बचकर 53 मिनट पर चंद्र रहे चंद्र आज का शुब शम्मे नहीं है चलिए बात करते हैं आज का शुब शम्म सु यरदि नहीं है की बात करें तो यहां दो पहर 12 बचकर 23 मिनट से लेकर ठीक दो बजे तक चलेगा याद रखिएगा दोस्तों रहुकाल किश्य में किसी भी महत्पुर्ण कारी को आप बिल्कुल भी ना करें और आपके कारी में किशी भी प्रकार की विग्न बाधाय आशकती है एंसान को कभी कि हिम्मत नहीं हारने चाहिए क्योंकि पहारों से निकली हुई नदी ने आज तक राश्ते में किशी को नहीं पोचा कि शमुद्र कितनी दूर है जीवन में खुशी होने के लिए दो शक्तियों की जरुवत होती है एक शहन सक्ती दूसरी समझ सक्ती गुष्य के वक्त थोड़ा रुख जाने से और गलती के वक्त थोड़ा जुख जाने से जिन्दगी आश्शान हो जाती है कर्म तेरे अच्छे हो तो खिश्मत तेरी दाशी है नियत तेरी अच्छी हो तो घर मथुरा और काशी है फूक मार कर दिय को बुझाशाते हैं अगर वती को नहीं क्योंकि जो शुगंद फैलाता है उससे कोई बुझा नहीं शक्ता तुला राश्ची का देनिक राश्ची फल आपके पिछले कुछ शमय से अपने करियर तथा नीजी जीवन शम्मंदियों के गए परिवाशों का फल मिलने का शमय आ गया है ऐसा घटना करम बने का कि आपको कोई बड़ी शफलता हाथ लगेगी आपको परियाशों और परिश्रमों को आपके शिनियर ध्यान से देखेंगे और वे आपके जबर्जश शमर्थक भी बन जाएंगे आपके दुस्मन आच और शाहाई अनुभव करेंगे चलिए अब आपके श्वास्त को लेकर बात की जाएं तो कुल मिलाकर आपकी शेहत अच्छी ही रहेगी लेकिन आपको बढ़ते हुए तनाब को देखते हुए अपने शारिरिक और अपने शरीर और खाने का विशेश ध्यान रखना होगा हम आपको बताना चाहेंगे अपने खाने में शभी तरक के विटामिल खाकर एशी और ई को शामिल करने का विशेश ध्यान रखें क्योंकि जिससे आपकी रोग नीरोधक शमता बढ़ेगा हम आपको बताना चाहेंगे हमेशा आठ से दस किलास पानी पीए इससे आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होग और आप श्वस्त बने राज शकेंगे चली अब आपके लव लाइफ की बात करते हैं ग्रहों के इस्तती कुछ ऐसी बन रही है कि आपको काप मुश्किल वक्त से बुजरना पड़ शकता है लेकिन यह शमय वास्तोब में इतना बुरा नहीं लगेगा हम आपको बताना चाह है आप उनके बारे में शोचते हैं और अगर आप छोटी छोटी बातों को नजर अंदाज कर सकी तो यहां आपके लिए जिन्दगी का यादगार रिष्टा बन सकता है करियर और बिजनस की बात करें तो आज से बड़ी और छोटी शफलता हैं आपके कारी शेत्र में दस्त सकती है बश हम आपको बदाना चाहेंगे आपके दुबारा एक शमय परदान की गई शेवाओं के लिए आपको कुछ भुक्तान प्राप्त हो शकता है या आपको एक और परतियासित बोनश भी मिल सकता है हम आपको बदाना चाहेंगे एक लंबे शमय से जो पद उनती अट वीडियो को अभी लाइक जरूर कर दें और शाथ ही कमेंट बॉक्स में सच्चे मंद से जय गनेश जरूर लिख दें ताकि गनेश जी की किरपा आप पर बनी रहे धन्यवाद आपका दिन शुभू